नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel Happy Investors में। आपके लिए आज दोस्तों एक विशेष वीडियो रहेगा और जैसा कि आपने थंबनेल में देखा है दोस्तों, Alok industries पर हमारा कवरेज रहने वाला है आज। सबसे पहले आपके लिए Disclaimer दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको ये बात क्लियर कट बताना चाहूँगा कि Alok industries पर हमने काफ़ी लंबे अरसे से कवरेज वीडियोस बनाए हैं और <clears throat> आज वापस से वही लेवल पर Alok industries आ चुका है। अगर मैं आपको इसके वीडियोस की बात करूं तो दोस्तों हम इस स्टॉक को तब से ट्रैक करता रहे जब से इस स्टॉक का प्राइस दोस्तों बीस रुपये के पास हुआ करता था। बीस रुपये से स्टॉक ने दोस्तों एक अच्छी खासी रैली दिखाई और आज इस स्टॉक का प्राइस दोस्तों वापस तेईस पर आ गया है। लेकिन इससे पहले के टाइम अब जब मैंने कमेंट्स आपके पढ़े थे, मेरे कई सारे व्यूअर्स ने भी कमेंट किया था कि Alok industries चल नहीं पा रहा था, तो मैंने उनको बताया था कृपया आप होल्ड कर सकते हैं इस स्टॉक को और इसी के साथ साथ स्विंग ट्रेडिंग के लिए भी अपनी इन्वेस्टमेंट थोड़ी सी रख सकते हैं अगर आप चाहें तो स्विंग ट्रेडिंग करना। तो और उसके बाद दोस्तों ये स्टॉक ने हमें अच्छा खासा रिटर्न दिया था, रुपये चौंतीस तक। मैं आपको अभी ग्राफ में दिखा दूंगा, रुपये चौंतीस तक ये स्टॉक गया था, यानी कि करीब करीब <clears throat> मोर देन थर्टी परसेंट से भी ज़्यादा का प्रॉफिट हमें दिया था दोस्तों बहुत ही कम अरसे में। और ये आपके सब, मेरे जो व्यूअर्स हैं उन्हें इस बात का भली बात ही अंदाज़ा होगा कि मैंने जो स्विंग ट्रेडिंग की बात की थी उसके रिगार्डिंग हमारी जो रिसर्च थी, एजुकेशन पर्पज़ से मैंने जो वीडियो बनाया था, उसका अच्छा खासा इम्पैक्ट Alok industries पर भी हमें देखने को मिला था। रिजल्ट काफ़ी अच्छा आया था वीडियो का। दोस्तों स्वागत करता हूं आप सभी का Alok industries के Zerodha चार्ट सेक्शन में। यहाँ पर मैंने वन डे की कैंडल जैसा कि आप देख सकते हैं लगा करके रखी है। और चार्ट के बारे में अगर मैं आपसे चर्चा करूं तो चार्ट में दोस्तों मैं आपको ये कहना चाहूँगा कि देखिए, मैंने वीडियोस जब बनाए थे अपने, तब ये स्टॉक यहाँ पर कहीं था। मैंने यहाँ से इस मोमेंट से आपको वीडियोस बनाते हुए कई बार आगाह किया था। वापस से मैंने यहाँ पर भी वीडियो बनाया था इस स्टॉक के ऊपर जब बाईस इक्कीस रुपये बाईस रुपये के पास ट्रेड करता था। और उसके बाद देखिए दोस्तों स्टॉक ने एक अच्छा खासा मोमेंटम दिखाया। मैंने कहा था स्विंग ट्रेडिंग जो करना चाहते हैं उनको बहुत ही कम समय में अच्छा खासा रिटर्न मिल सकता है। और ये देखिए दोस्तों बाई इक्कीस रुपये ले लेते हैं, ठीक है, अपन अपन अगर इक्कीस रुपये ले ले यहाँ पर तो इक्कीस रुपये से ये स्टॉक गया था करीब करीब पच्चीस रुपये के पास, छब्बीस रुपये के पास। तो पाँच रुपये का दोस्तों फ़ायदा होता है। आपको पाँच रुपये छोटा लग रहा होगा, लेकिन जब बीस रुपये का स्टॉक दोस्तों पच्चीस रुपये हो जाता है तो वो करीब करीब पच्चीस प्रतिशत का रिटर्न होता है। और दोस्तों बड़े-बड़े म्यूचुअल फंड्स भी इतना रिटर्न नहीं दे पाते हैं जितना हमारे सब्सक्राइबर्स और व्यूअर्स को मिल रहा है। तो आप सबका ऐसे ही साथ हमारे साथ बनाए रखिए और हम आपके लिए ऐसे ही एजुकेशनल और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस लाते रहेंगे, जहां पर हम आपको देते हैं Stockmarket के रिगार्डिंग अच्छी खासी आपको अच्छी इन्फॉर्मेशंस देते हैं। multibaggerstocks हम रिसर्च करते हैं, आपको फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड करते हैं। कोशिश करते हैं कि हमारे जो एजुकेशनल पर्पस ऑफ वीडियो हम बनाते हैं वो आपको फाइनेंशियली हेल्प कर सके। बाकी आपका रिसर्च भी इम्पोर्टेंट रहेगा। आज दोस्तों विशेष चर्चा करेंगे Alok industries के फंडामेंटल्स पर और आज इस वीडियो का पूरा हमारा जो समरी रहेगा उसके एंड में मैं ज़रूर बताऊंगा क्या लेवल रहेंगे हमारे बाइंग के लिए।
हमारे जो यहाँ पर मैं अगर Alok industries की बात करूँ तो दोस्तों Alok industries का जैसा कि आप देख सकते हैं, ये ट्रेंड लाइन के हिसाब से अगर देखा जाए, ट्रेंड लाइन एक एप्लीकेशन उनके हिसाब से ये एक कंज्यूमर डिस्क्रिशनरी और स्मॉल कैप कंपनी है और high risk to reward ratio है। मैं आपको पहले ही बता रहा हूँ ये high risk to reward ratio वाला स्टॉक है। इनका मार्केट कैप भी आपको बता देगा कि ये कितना सेंसिटिव स्टॉक रहता है, कितना वॉलेटाइल स्टॉक रहता है। तो अगर इसके मार्केट कैप की दोस्तों बात की जाए यहाँ पर, तो मार्केट कैप में आपको यहाँ पर दोस्तों करीब करीब ग्यारह हज़ार आठ सौ बयालीस फोर्टी टू करोड़ का मार्केट कैप है, यानी कि करीब करीब बारह हज़ार करोड़ का मार्केट कैप है Alok industries का। दोस्तों करंट प्राइस इसका तेईस और तेईस पॉइंट आठ रुपये है, जहाँ पर हाई बनाया है स्टॉक ने थर्टी फाइव पॉइंट एट और अठारह पॉइंट दो की बात। ये तो हो गया दोस्तों हमारा क्या बेसिक नॉलेज। स्टॉक पी अभी ज़ीरो है, स्टॉक पी अभी ज़ीरो है, आर ओ सी नेगेटिव है, ये बुक वैल्यू से भी नेगेटिव आ रहा है, फेस वैल्यू स्टॉक की एक है। तो दोस्तों ये तो मैंने बेसिक आपको समझा दिया कहाँ पर कहाँ पर काम करती है Alok industries, टेक्सटाइल में इन्वॉल्व है और काफ़ी अच्छी खासी इनकी सेल्स भी हो रही है, पॉलिस्टर सेगमेंट में भी है, कॉटन सेगमेंट में भी है। कंपनी के ऊपर दोस्तों फंडामेंटली अभी तक अगर देखा जाए तो बैलेंस शीट में ठीक ठाक इंप्रूवमेंट आया है, ना बहुत अच्छा आया ना बहुत बुरा आया है, न्यूट्रल टू पॉजिटिव। मैंने इसके जब रिजल्ट आया था तब भी आपको बताया था कि रिलायंस का मैनेजमेंट आने के बाद हमें थोड़ा सा किसी भी स्टॉक में दोस्तों अगर आगे हमें बढ़ना है, किसी भी स्टॉक में अगर हमें अच्छे खासा रिटर्न चाहिए तो Stockmarket में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है पेशेंस, ठीक है। आपको सब्र रख के चलना पड़ेगा, आपको स्थिति जैसी भी ऊपर नीचे चल रही हो आपको अपना संयम बना कर रखना है और पेशेंस से अगर आप दोस्तों काम लेंगे, थोड़ा-थोड़ा सोच समझ करके इन्वेस्टमेंट करेंगे तो आपको ज़रूर अच्छा खासा मुनाफा लॉन्ग टर्म में Stockmarket देने की संभावनाएं बनाता है। चलिए दोस्तों बात करते हैं इसके स्टॉक की। अगर दोस्तों लॉन्ग टर्म की अवधि में देखा जाए तो स्टॉक ने काफ़ी कई बार इस लेवल को टेस्ट किया है, जहां पर स्टॉक 20-22 रुपए की रेंज में आता था। स्टॉक की प्राइस कभी-कभी 20 रुपये आ जाती है और 20-22 के रूप 20-22 के बीच में ट्रेड करती है और फिर वापस से एक अच्छा खासा मोमेंटम दिखाती है, जैसे कि हमने यहाँ पर देखा है। एक और फिर सीधा चौंतीस रुपये पर जाता है, पैंतीस रुपये पर जाता है, यानी कि बहुत ही कम समय में, कुछ ही महीनों में दोस्तों स्टॉक हमें एक अच्छा खासा रिटर्न दे देता है। यही पैटर्न होती है दोस्तों स्विंग ट्रेडिंग स्टॉक्स की। स्विंग ट्रेडिंग स्टॉक्स यानी कि वो स्टॉक्स जो हमेशा किसी एक पर्टिकुलर लेवल को टेस्ट करने आते हैं। मेरा आईटीसी का वीडियो भी ज़रूर आपको देखना चाहिए दोस्तों, जहाँ पर मैंने आपको विशेष रूप से बताया था कि आईटीसी के कौन से लेवल्स सही रहते हैं educational पर्पज़ से ही। मैंने आपको ये फाइनेंशियल नॉलेज दी थी उस वीडियो में भी कि आप इन सारे लेवल्स पर भी अपना रख सकते हैं और वॉच लिस्ट में रख सकते हैं। Alok industries के लिए भी दोस्तों यही वीडियोस मैंने बनाए थे, जो मेरे पुराने व्यूअर्स होंगे उनको इस बात का अंदाज़ा होगा। आज मैं इसीलिए ये वापस वीडियो बना रहा हूँ क्योंकि एक तो काफ़ी लंबे अरसे से मैंने Alok industries को फंडामेंटली कवर नहीं किया था, तो सोचा आपको एक बार बता दूँ। दूसरी बात, कुछ लेवल्स है जिसके बारे में मैं वीडियो के एंड में बताऊँगा, जो आपको बहुत ही ज़्यादा सोच समझ करके ध्यान से उसको अपनी वॉच लिस्ट में रखना है। उसी लेवल्स पर आपको अपना कोई भी एक्शन लेना रहेगा, ठीक। चलिए बात करते हैं प्रोविजंस के, प्रोज एंड कॉन्स की। Company is expected to give good quarterly results, ठीक है, ये तो ठीक है।
Company has low interest coverage और कवरेज रेशियो और the company has delivered a poor sales growth of minus twenty one point fifty two percent over the past five years. यानी कि पाँच साल में दोस्तों कंपनी ने बहुत ही कम पुअर ग्रोथ दिया है। तो अगर दोस्तों यहाँ पर क्वार्टरली उनके कॉम्पिटिटिव्स के हिसाब से कॉम्पिटिटर्स इनके कौन हैं, Alok industries के सियाराम सिल्क, बॉम्बे डाइंग और गणेश एक्सपो एक्सपोर्ट और जय भारत टेक्सटाइल जैसे इनके कॉम्पिटिटर्स हैं, जहाँ पर दोस्तों इस कंपनी ने प्रॉफिट की अगर बात की जाए तो फिलहाल प्रॉफिट कंपनी नहीं दे पा रही है, लेकिन प्रॉफिट वेरिएंस काफ़ी अच्छा है इनका और मार्केट कैपिटलाइजेशन में भी कंपनी काफ़ी अच्छी है, बड़ी साइज़ है इनकी। डिविडेंड अभी प्रोवाइड नहीं करती है। सेल्स की वैल्यू में देखा जाए तो इनके कंपटीटर से हाँ काफ़ी हद तक अच्छे सेल्स है कंपनी के। और अगर बात की जाए दोस्तों यहाँ पर इनके रिजल्ट्स की, तो रिजल्ट्स की अगर दोस्तों बात करें यहाँ पर मैं आपको क्वार्टरली तो नहीं बताऊंगा, लेकिन आपको मैं ईयर ऑन ईयर बेसिस पर बताता हूँ, क्योंकि इससे आपको एक अच्छा खासा आइडिया मिल जाएगा लॉन्ग टर्म का। तो दोस्तों काफ़ी लंबे अरसे से इस कंपनी के ऊपर सेल्स काफ़ी बढ़ी थी, लेकिन कर्जा होने के कारण कंपनी के प्रॉफिट मार्जिन है वो एक टाइम पर ऐसा हो गया कि नेगेटिव आने लग गए। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया तरीके से कंपनी ने फिर ग्रोथ दिखाया, लेकिन ये देखिए 2018 में तो बहुत ही ज़्यादा नेगेटिव प्रॉफिट आया था। नेगेटिव प्रॉफिट यानी कि बहुत ही ज़्यादा नेगेटिव लॉस आया था। लॉस आया था बहुत ही यानी करीब करीब तेरह हज़ार करोड़ पाँच सौ चौबीस करोड़ का दोस्तों नेगेटिव हमें लॉस देखने को मिला था, कैश फ्लो देखने को मिला था, जबकि रेवेन्यू बहुत ही कम निकला था। तो दोस्तों इसके बाद यहाँ पर जो हमें पॉजिटिव यहाँ पर इम्पैक्ट देखने को मिला है, देखिए अभी अभी के हिसाब से कंपनी ने 2000 मार्च के 2021 वाले जो टाइम है, 2021 वाला जो टाइम है, यहाँ पर प्रॉफिट दिखाया था, ऑपरेटिंग प्रॉफिट आया था। तो इसका कारण दोस्तों यही है कि रिलायंस जैसी कंपनी का मैनेजमेंट इनके साथ जुड़ चुका है। और यहाँ पर दोस्तों अगर बात की जाए नेट प्रॉफिट की, तो नेट प्रॉफिट अभी भी काफ़ी काफ़ी डगमगाया हुआ है, क्योंकि अभी भी कंपनी के ऊपर अच्छा खासा रिकवरी दिखाने का टाइम है अभी, क्योंकि कंपनी दोस्तों अभी ग्रो कर रही है। ठीक है, कंपनी अभी धीरे धीरे अपने जो इनका जो एक डैमेज हुआ है इनकी कंपनी में इतने सारे डेट के वजह से, तो रिलायंस का मैनेजमेंट भी अच्छा है, मैं मना नहीं कर रहा, लेकिन कंपनी को समय चाहिए रहेगा। किसी भी स्टॉक को भी आपको जब ऐसी बुरी स्थिति से बाहर आता है तो थोड़ा वक्त लगता है ऊपर आने के लिए। तो मेरे यही आपसे निवेदन है कि जिन्होंने तीस रुपये के प्राइस पर भी Invest किया है वो भी बिल्कुल भी पैनिक ना करें। मैं कुछ लेवल्स बताऊंगा जो मुझे लगता है आपको अच्छे रहेंगे बाइंग के लिए, आप उन पर ज़रूर अपना फोकस कर सकते हैं। चलिए बात करते हैं अब एंड में इस कंपनी के जो कंपाउंडिंग सेल्स ग्रोथ है उसके बारे में। तो कंपाउंडिंग सेल्स ग्रोथ के बारे में अगर बात की जाए यहाँ पर, तो प्रमोटर की होल्डिंग तो हमें सबको पता है कि यहाँ पर पैंतीस कि यहाँ पर है सेवेंटी फाइव परसेंट की प्रमोटर होल्डिंग है। और अगर बात की जाए यहाँ पर प्रमोटर होल्डिंग की तो हो गई बात, लेकिन मैं एक मिनट ढूंढ लेता हूँ ज़रा यहाँ पर, हाँ यहाँ पर ही था कहीं, जी, मैं एक जैसा कि मैं आपको बताना चाहता था कि <clears throat> कंपाउंडिंग प्रॉफिट अगर देखा जाए तो काफ़ी अच्छा है। धीरे धीरे कंपनी ने प्रॉफिट दिखाना शुरू कर दिया है, कंपाउंड होना शुरू कर दिया है और जो तीन साल के हिसाब से तेईस प्रतिशत का ग्रोथ देखने को मिला है। इनकी सेल्स में अगर बात की जाए तो सेल्स में और स्टॉक प्राइस के सी में भी काफ़ी हद तक हमें इम्प्रूवमेंट देखने को मिल रहा है टाइम ऑन टाइम बेसिस पर। तो दोस्तों यहाँ पर भी देख सकते हैं आप स्टॉक प्राइस के सी में भी अच्छा खासा रिलायंस के मैनेजमेंट में आने के बाद एक अच्छी मूवमेंट देखने को मिली थी। तो दोस्तों यही थी Stockmarket में Alok industries की फंडामेंटल analysis. अब दोस्तों हम एंड आ चुका है वीडियो का, जहाँ पर मैंने आपको सरफेस लेवल से समझा दिया है कि क्या हो सकते हैं फंडामेंटल बैलेंस शीट इस स्टॉक के बारे में। अब बात करेंगे इस स्टॉक के मेरा क्या अभिप्राय है, मेरे क्या ओपिनियंस है, कौन से लेवल्स है जिनके बारे में मैंने आपको बताया था। तो उससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा दोस्तों, हम ऐसे ही वीडियोस आपके लिए हर रोज़ लाते रहते हैं, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना और लाइक करना ना भूलिएगा, क्योंकि हम ऐसे ही रोज़ मल्टीबैगर आपके लिए लाते रहेंगे। और हमारा व्यूअर्स जो और सब्सक्राइबर्स जो अभी है उनकी तरह आपको भी अगर कमाना का मौका चाहिए प्रॉफिट, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। और सिर्फ सब्सक्राइब मत कीजिएगा, रिलीजियसली हर रोज़ हमारे वीडियोस आते हैं, उसे ध्यान से अगर आप देखेंगे, जो हम एजुकेशनल पर्पज़ के लिए वीडियोस आपके लिए ऐसे लाते रहते हैं, उससे भी आपको कई सारी ऐसी बातें होगी जो सीखने को मिलेगी, जिससे आप अच्छा खासा मुनाफा कमा सकते हैं। चलिए जाते हैं बिना देर करते हुए आलोक इंडस्ट्री के चार्ट पर। दोस्तों Zerodha के चार्ट सेक्शन में फिर से आपका स्वागत है। यहाँ पर लाइन चार्ट मैंने वन डे का खोल करके रखा है और जैसे कि मैं आपको थोड़ा सा जूम आउट करके बताऊंगा अभी कि कौन से लेवल सही रहेंगे मेरे अनुसार रिसर्च पर्पज़ से मैं ये बता रहा हूँ, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर्स को कंसल्ट करना ना भूलिएगा। और दूसरी बात दोस्तों, यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि कई सारे ऐसे लेवल्स होते हैं स्टॉक्स के जहाँ पर आपको अच्छे खासे मौके देता है Stockmarket, जहाँ पर आप अच्छे से अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं। उसी लेवल्स के में से एक दोस्तों यहाँ पर जो मैंने आपको बताया था बीस रुपये के पास, ठीक है, ये स्टॉक के पास दोस्तों अच्छा खासा यहाँ पर सपोर्ट बन रहा है स्टॉक का बीस रुपये के लेवल पे। बीस से बाईस रुपये का दोस्तों जो लेवल है यहाँ पर, ये जो बीस से बाईस रुपये की जो खिड़की है यहाँ पर, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट लेवल रहेगा हम सब के लिए। अगर दोस्तों ये स्टॉक में अगर हमें यहाँ से, अगर हमें इस स्टॉक के अंदर अगर पर्टिकुलर मैं बात करूँ तो अगर यहाँ से हमें रिवर्सल देखने का मौका मिलता है तो दोस्तों वो 20 से 22 रुपये वाली ही रेंज है जहाँ पर अगर स्टॉक ने सस्टेन कर लिया और अगर थोड़े टाइम तक अगर समय बिता लिया तो वापस से हमें एक अच्छी खासी रैली देखने को मिल सकती है, जहाँ पर स्टॉक फिर से हमें वापस 30-35 रुपये के पास दिखता हुआ नज़र आ सकता है। दूसरी बात दोस्तों, वॉर की सिचुएशन अभी भी ठंडी नहीं पड़ी है। यूक्रेन और रशिया क्राइसिस अभी भी जारी है। रशिया ने अभी भी अपना जो हमला है वो बंद नहीं किया है। यूक्रेन के साथ जो इनकी वॉर चल रही है आगे आगे भी पता नहीं कितना चलेगा, तो मार्केट में काफ़ी वॉलेटिलिटी बनी रहेगी। हालांकि स्टॉक्स मार्केट में जो पिछला सेशन था वो हमें एक अच्छा खासा अपर सर्किट्स कई सारे स्टॉक में देखने को मिले थे, काफ़ी सारे जो ब्लू चिप स्टॉक है वो वापस से रिकवर कर गए थे, मार्केट में भी अच्छी खासी तेज़ी देखने को मिली थी। 16,600 के पास वापस से निफ्टी आ गया, लेकिन हमें अभी भी चौकन्ना रहना है क्योंकि अभी भी हालात वर्ल्ड लेवल पर अगर देखा जाए जियो पॉलिटिकल लेवल पर तो सुधरे नहीं है। अभी भी कई सारी वॉलेटिलिटी मार्केट में आनी संभावना बन रही है, तो आपको सोच समझ करके दोस्तों डिसीजन लेना है। तो मैं आपको यही बताऊंगा इस स्टॉक के अंदर कि अगर ये स्टॉक आपको दोस्तों बीस रुपये के आसपास मिलता है, ठीक है, ये वाला लेवल भी सही है तेईस रुपये का, तो तेईस रुपये के लेवल में भी अभी जहाँ पर तेईस चौबीस का लेवल है वहाँ पर भी आप चाहे तो थोड़ा सा अमाउंट डाल सकते हैं, लेकिन बीस बाईस का लेवल दोस्तों बहुत ही बढ़िया लेवल रहेगा Alok industries के लिए। अगर इस रेंज में स्टॉक आता है तो आप इसके अंदर अपना थोड़ा सा पोजीशन बना सकते हैं। याद रखिएगा मेरी बात, सारा का सारा पैसा मत लगाइएगा, उतना ही पैसा लगाइएगा जितना आप high risk to high reward वाले स्टॉक्स में लगाते हो, यानी कि उतना ही पैसा जितना आप गंवाने के लिए तैयार हो। बाकी आपको सोच समझ करके डिसीजन लेना है। अगर ये लेवल टूटता है, ठीक है, अगर ये लेवल जो मैं आपको एक मिनट बता देता हूँ, इसको मैं थोड़ा वीकली पे सेट कर देता हूँ तो थोड़ा आपको अच्छे से लंबे समय का दिखेगा। अब दोस्तों अगर ये लेवल टूटता है, ठीक है, ये बीस रुपये का लेवल देख सकते हैं यहाँ पर है, ठीक है, अगर ये स्टॉक इससे नीचे जाता है यहाँ पर कहीं, ठीक है, यहाँ पर ये बता देता हूँ, ये जो पीक है यहाँ पर, ये वाला जो रेंज है पंद्रह रुपये के पास, तो बीस रुपये का लेवल अगर दोस्तों स्टॉक तोड़ता है तो एक अच्छी आपको बाइंग अपॉर्चुनिटी एक और बार मिलेगी, लेकिन वो कब मिलेगी, जब आपका स्टॉक आएगा कहाँ पर, अठारह रुपये के पास। पंद्रह से अठारह रुपये के पास का जो लेवल है वो भी काफ़ी अच्छा टेस्टिंग लेवल है Alok industries के लिए। तो तब आपको दोस्तों वापस से एक अच्छा खासा मूवमेंट मिल सकता है स्टॉक में। अगर वहाँ तक स्टॉक जाता है तो आपको फिर से अपना थोड़ा सा एसआईपी डालना है अंदर, एसआईपी के फॉर्म में ही पैसा रखिएगा। मार्केट में अभी काफ़ी वॉलेटिलिटी है तो सारा का सारा पैसा मत रखिएगा, बचा करके रखिएगा अच्छे समय के लिए, अच्छे स्टॉक्स के जब सस्ते में मिले उसके लिए, ठीक है। तो मैंने आपको लेवल्स बता दी है कौन से लेवल्स सही रहेंगे। बाकी ऐसे ही एजुकेशनल पर्पस के लिए वीडियो हम रोज़ लाते रहते हैं। हमारे multibaggerstocks वाले वीडियोस को देखने के लिए सब्सक्राइब करना और लाइक करना ना भूलिएगा। मिलेंगे फिर से किसी अच्छे वाले वीडियोस में, तब तक के लिए देखते रहिए Happy Investors. Bye bye.